Good morning everyone, welcome to Civil Services Study. Practice set number 578 पर आ जाइए UPPCS के लिए और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Polity के प्रश्नों पर। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज डेट हो गई है 6 जुलाई 2021। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, भारत की जो संसद है यानी अपनी पार्लियामेंट जो है किस रीति से प्रशासन पर नियंत्रण करती है, कैसे करती है बताइए। कार्यपालिका को रिट जारी करने के लिए बाध्य करके, प्रशासकों से आवधिक प्रतिवेदन भिजवाकर, या विभिन्न मंत्रालयों की परामर्श दात्री समितियों के माध्यम से, या संसदीय समितियों के माध्यम से। इंपॉर्टेंट है प्रश्न ये। भारतीय संसद, ठीक है, प्रशासन पर नियंत्रण करती है संसदीय समितियों के माध्यम से। तो भारतीय संसद संसदीय समितियों के माध्यम से प्रशासन पर नियंत्रण करती है। उदाहरण के लिए लोक वित्त पर नियंत्रण वह तीन समितियों के माध्यम से करती है, लोक लेखा समिति, प्राकलन समिति और लोक उपक्रम समिति। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी सबसे बड़ी संसदीय समिति है? इनमें से कौन सी सबसे बड़ी संसदीय समिति है? यूपीएससी प्रश्न कर चुकी है और स्टेट PCS भी प्रश्न कर चुकी है, UPPCS. देखिए लोक लेखा समिति में 22 मेंबर होते हैं, ठीक है। प्राकलन समिति में 30 मेंबर होते हैं, सरकारी उपक्रम समिति में भी 22 मेंबर होते हैं। यहाँ सबसे बड़ी प्राकलन समिति हो जाएगी, तीसों के तीसों लोकसभा के होते हैं इसमें, ठीक है। और इसमें 15 प्लस 7 का रेशियो रहता है, यानी 15 लोकसभा के 7 राज्यसभा के, इसमें भी 15 लोकसभा के 7 राज्यसभा के, इसमें तीसों के 30 लोकसभा के। सबसे बड़ी समिति है संसद की। तो प्राकलन समिति संसद की सबसे बड़ी समिति है। प्राकलन समिति में सदस्यों की संख्या 30 होती है। इसके सदस्य केवल लोकसभा द्वारा निर्वाचित होते हैं और इस समिति का कार्यकाल 1 साल का होता है। लोक लेखा समिति का कार्यकाल भी 1 साल का होता है। तीसरा प्रश्न है, संसद की स्थायी समिति के सदस्यों को लोकसभा एवं राज्यसभा से किस अनुपात में लिया जाता है? संसद में जो स्थायी समितियां होती हैं उनको लोकसभा और राज्यसभा से किस अनुपात में लिया जाता है? 4:1 के अनुपात में नहीं लिया जाता, 3:1 के अनुपात में नहीं लिया जाता, 2:1 के अनुपात में लिया जाता है। तो संसदीय समितियों को मुख्यतः दो भागों में विभाजित किया जाता है। पहली है स्थायी समिति, दूसरी है तदर्थ समिति। देखिए सदन विशेष की स्थायी समितियों तथा कुछ अपवाद स्वरूप विशिष्ट समितियों को छोड़कर संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बनने वाली स्थायी समितियों में लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों का जो अनुपात रहता है वो 2 और 1 का रहता है।
जैसे कि पंद्रह प्लस सात, ठीक है, दो एक का ही तो निकल रहा है, बाईस total member. Question number four पर आ जाइए। लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है। इस लोक लेखा समिति से बड़े प्रश्न बनते आए हैं। 2014 में भी यूपीएससी ने किया था प्रश्न, तेरह में किया था, ठीक है, स्टेटमेंट बनाकर वो भी तीन तीन। लोक लेखा समिति में टोटल बाईस मेंबर होते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह का स्टेटमेंट था एक, पंद्रह लोकसभा के, सात राज्यसभा के, बाईस की जगह चौबीस था शायद वहाँ। तो लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है लोकसभा स्पीकर को, यानी लोकसभा यहाँ से उत्तर हो जाएगा ए। तो लोक लेखा समिति लोक खर्चों पर नियंत्रण करने वाली एक संसदीय समिति है, ठीक है। इसमें लोकसभा के पंद्रह मेंबर, राज्यसभा के सात मेंबर, कुल मिलाकर बाईस मेंबर हो गए। इसका उद्देश्य लोक खर्च के दुरुपयोग एवं अनियमितताओं को सदन के समक्ष उजागर करना है। यह उन लोक प्राधिकारियों के विरुद्ध कार्रवाई की भी सिफारिश करती है जो खर्च के दुरुपयोग हेतु उत्तरदायी पाए जाते हैं। लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट लोकसभा स्पीकर को प्रस्तुत करती है। इस समिति का कार्यकाल एक साल का होता है। इस समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति लोकसभा अध्यक्ष द्वारा की जाती है, ठीक है। ये सब बुलेट पॉइंट है, याद रखिएगा। पांचवा प्रश्न है, भारतीय संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष को कौन मनोनीत करता है? तो अभी बताया, लोकसभा का अध्यक्ष करता है, स्पीकर करता है। तो भारतीय संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष को लोकसभा का अध्यक्ष जो है वो मनोनीत करता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसके बारे में संसदीय समिति गठित नहीं की गई है? सार्वजनिक उद्यमों के बारे में, आकलनों के बारे में, सरकारी आश्वासनों के बारे में, अल्पसंख्यकों के कल्याण के बारे में। अल्पसंख्यकों के कल्याण के बारे में नहीं की गई है, क्योंकि इसके लिए तो आयोग ही बना दिया है पूरा, इसके लिए है, इसके लिए है, इसके लिए है। तो अल्पसंख्यकों के कल्याण हेतु संसदीय समिति नहीं गठित की गई है, बल्कि इसके लिए तो आयोग ही बना रखा है। सातवां प्रश्न है, घरेलू हिंसा से महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित एक अधिनियम लागू हुआ था, कब लागू हुआ था ये? देखिए बेसिक नॉलेज है ये, तो वैसे भी पता होनी चाहिए आपको, चाहे स्टेट PCS की तैयारी में लगे हो ना लगे हों। ये हुआ था 2006 में, लेकिन 6 में कब? यहाँ तो तीन 2006 हैं, 26 अक्टूबर 2006 को। तो महिलाओं को घरेलू हिंसा से संरक्षण प्रदान करने के लिए घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 संसद द्वारा सर्वसम्मति से पारित किया गया, जिसे राष्ट्रपति की सहमति मिली थी 13 सितंबर 2005 को, और 26 अक्टूबर 2006 से यह संपूर्ण भारत में लागू कर दिया गया था। ठीक है, लागू पूछा है ना। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट सबसे पहले कब अधिनियमित हुआ था? क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट बहुत पुराना है ये, ठीक है, अंग्रेजों के टाइम का, 1871 में अधिनियमित हो चुका था ये। तो क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट 1871 में अधिनियमित हुआ था। यह प्रारंभ में उत्तर प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में लागू हुआ था।
सूचना का अधिकार अधिनियम का पारित हुआ था, ये तो पता ही होगा इसका आंसर आपको क्या है, 2005। तो सूचना का अधिकार अधिनियम अधिनियमित हुआ था सन 2005 में। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 से संबंधित है? बताइए, ये इंपॉर्टेंट हो गया प्रश्न। लिली थॉमस बनाम भारत संघ, नंदिनी सुंदर बनाम छत्तीसगढ़ राज्य, नमित शर्मा बनाम भारत संघ या मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ। नमित शर्मा बनाम भारत संघ, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए प्रश्नगत वादों में जो है नमित शर्मा बनाम भारत संघ का संबंध जो है सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 से है। प्रश्न क्रमांक संख्या 11 पर आ जाइए। भूमि अधिग्रहण अधिनियम अठारह सौ चौरानवे से रिलेटेड निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? इसको ब्रिटिश शासकों ने बनाया था। इसका उद्देश्य भारत में भूमि सुधार प्रक्रिया को बढ़ावा देना था। यह भारतीय संसद के एक अन्य अधिनियम द्वारा प्रतिस्थापित किया जा चुका है। इसका क्रियान्वयन विवादित हो गया था। देखिए कुछ हाईलाइट कर रखा है, ये हाईलाइट एग्जाम में नहीं मिलेगा आपको। भूमि अधिग्रहण अधिनियम अठारह सौ चौरानवे के संबंध में सही है पहला, तीसरा और चौथा गलत है दूसरा, क्योंकि भूमि सुधार प्रक्रिया को बढ़ावा देना नहीं था, भूमि अधिग्रहण से ही संबंधित था, ये गलत है दूसरा वाला। तो भूमि अधिग्रहण अधिनियम अठारह सौ तिरानवे का उद्देश्य भारत में भूमि सुधार प्रक्रिया को बढ़ावा देना नहीं था, बल्कि इसका उद्देश्य सार्वजनिक संस्थानों, संगठनों और कंपनियों तथा तत्व संबंधी उद्देश्यों हेतु भूमि अधिग्रहण के लिए कानून बनाना था। ठीक है, यह अधिनियम 1 मार्च अठारह सौ चौरानवे को अस्तित्व में आया और इस अधिनियम को भारत की संसद द्वारा, ठीक है, 2013 के अधिनियम से प्रतिस्थापित किया गया था। प्रश्न क्रमांक संख्या 12 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? यह है अधिनियम और यह है वर्ष। राजद्रोही सभाओं को रोकने का अधिनियम 1908, विस्फोटक पदार्थ अधिनियम 1908, भारतीय फौजदारी कानून संशोधन अधिनियम 1908, समाचार पत्र अधिनियम, ठीक है, अपराधों के प्रोत्साहन हेतु 1908। ये तो सब 1908 1908, क्या प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई है? नहीं, प्रिंटिंग मिस्टेक नहीं हुई है। इस तरह के प्रश्न UPPCS करती है। भारतीय फौजदारी कानून संशोधन अधिनियम 1908 का ही है। समाचार पत्र अपराधों के लिए प्रोत्साहन अधिनियम 1908 का ही है। विस्फोटक पदार्थ अधिनियम 1908 का ही है। राजद्रोही सभाओं को रोकने का अधिनियम 1907 का है, 8 का नहीं है। तो राजद्रोही सभाओं को रोकने का अधिनियम वर्ष 1907 में लाया गया था, जबकि अन्य विकल्पों में दिए गए सारे अधिनियम और उसके वर्ष जो है वो सही सुमेलित हैं। क्वेश्चन नंबर 13 पर आ जाइए। मजदूर किसान शक्ति संगठन नामक सामाजिक आंदोलन भारत की निम्नलिखित में से, भारत में निम्न में से किससे संबंधित है बताइए? आरटीआई अधिनियम से या आरटी R T I R T E R T E अधिनियम से या आर टी आई अधिनियम से, मनरेगा से या भारतीय स्वास्थ्य मिशन से, किससे? आर टी आई एक्ट से संबंधित है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। देखिए, मजदूर किसान शक्ति संगठन की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सतासी में अरुणा राय, निखिल डे, शंकर सिंह आदि सामाजिक कार्यकर्ताओं के सहयोग से की गई थी। इस संगठन को विशेष रूप से सूचना के अधिकार हेतु संघर्ष एवं जन आंदोलन के लिए जाना जाता है। सूचना के अधिकार अधिनियम को लाने में इस संगठन की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारत संघ द्वारा राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की स्थापना कब हुई थी? ये कल कम्युनिटी टैब में डाला था प्रश्न, हुई थी कब? 2010 में। तो राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण या अधिकरण अधिनियम 2010 भारतीय संविधान के अंतर्गत दिए गए नागरिकों को स्वच्छ पर्यावरण में रहने के अधिकार कौमा जीवन के अधिकार अनुच्छेद 21 का भाग है के अनुरूप है। इस अधिनियम के द्वारा देश में एक राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का गठन अक्टूबर 2010 में किया गया था। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है, वो दिल्ली में स्थित है। और इस नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के पास जो पर्यावरण संबंधी मुद्दे आते हैं, इसको उसका निपटान, उन मुद्दों का निपटान अनिवार्य रूप से छः महीने के भीतर करना होता है। ठीक है, एग्जामिनर प्रश्न बना सकता है कि अनिवार्यतः दो महीने के भीतर करना पड़ता है, तीस दिन के भीतर करना पड़ता है, ऐसे कुछ भी बना सकता है। छः महीने के भीतर करना पड़ता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आ जाइए। भारत सरकार ने वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया था? ये इंपॉर्टेंट है। वन संरक्षण अधिनियम या भारतीय वन अधिनियम, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट एलिफेंट, ये एग्जैक्ट सन के साथ पता होने चाहिए आपको। इसका उत्तर है वन संरक्षण अधिनियम की बात हो रही है ना, तो 1980 प्रोजेक्ट टाइगर है 1973 का, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 और भारतीय वन अधिनियम है, भारतीय वन अधिनियम तो 1927 का है। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अजय ये हैं, देखिए पहले इनको सीक्वेंस से देख लीजिए। भारतीय वन अधिनियम 1927 का है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 है। ठीक है, वन संरक्षण अधिनियम 1980 और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986। ये चार के चार मोस्ट इंपॉर्टेंट है, किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं ये। ठीक है, कोई भेदभाव नहीं करते कि यूपीएससी की परीक्षा है या फिर क्लर्क की, किसी में भी पूछे जा सकते हैं, डेट के साथ याद रखिए। और जितनी परीक्षा बड़ी होती जाएगी तो उतना टफ कैसे करेगा, कालानुक्रम ही पूछ लेगा इनको सजाने के लिए। ठीक है, यहाँ से पूछ लेगा सबसे पहला कौन सा, सबसे बाद का कौन सा। तो वनों के संरक्षण तथा उससे संबंधित, ठीक है, अथवा उससे प्रासंगिक विषयों पर उपबंध करने वाले इस अधिनियम को, किस अधिनियम को? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर को।
ठीक है, हाँ रुकिए, किस अधिनियम को? वन संरक्षण अधिनियम 1980 की बात हो रही है ना, तो वन संरक्षण अधिनियम 1980 को, या उसका संक्षिप्त नाम जो है वन संरक्षण अधिनियम 1980 है, और यह अक्टूबर 25 अक्टूबर 1980 से प्रभावी है। ठीक है, वन संरक्षण अधिनियम 1980, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, भारतीय वन अधिनियम 1927 और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 सबसे नया है, सबसे पहला है। चलिए, तो 15 प्रश्न थे ये, इनकी प्रैक्टिस एक बार तो कर ही लीजिएगा। धन्यवाद।